ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघवराम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं तुला राशि की महिलाओं के वैवाहिक जीवन के विषय में। अभी मैंने पिछला वीडियो वैवाहिक सुख के बारे में जब बता लिखा बनाया तो मेरी बहुत सी बहनों ने, बेटियों ने लेडीज स्पेशल के लिए मुझे कमेंट लिखा और मैंने उनको आश्वासन भी दिया था कि समय आने पर मैं आप लोगों के लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो आज मैं आप लोगों के लिए तुला राशि की जो महिलाओं का वैवाहिक जीवन होता है, उसके बाद इनका पारिवारिक सुख कैसा होता है, इनकी संतान कब होते हैं, कैसे होते हैं, इनका इनके पति के साथ कैसे व्यवहार रहता है और इनका स्वास्थ्य आदि कैसा रहता है, इस विषय में हम बात करेंगे। अब मैंने आपको बताया है कि तुला राशि की जो महिलाएं होती हैं, बेटियां होती हैं, यह शुरू से ही बहुत हंसमुख स्वभाव की होती हैं, बहुत मिलनसार होती हैं, दूसरे की भावनाओं को तुरंत समझने वाली होती हैं और किसी भी व्यक्ति की मदद करना है, सहायता करना है तो ये भावनात्मक उसकी मदद करती हैं, भगवान से प्रार्थना करती हैं, उसके दुख दूर होने की जो भी हर संभव उपाय है करती हैं। तो ये जब अपने मायके यानी कि जब इनकी शादी नहीं होती है तब तक ये अपनी शिक्षा दीक्षा लगभग पूर्ण कर लेती हैं। कभी-कभी तो ये शिक्षा के अलावा भी कोई बड़ी-बड़ी डिग्री भी प्राप्त करती हैं। अगर ये पढ़ाई के क्षेत्र में कुछ ठान लेती हैं, मुझे ये बनना है, मुझे वो बनना है, तो ये उसके लिए हर वो एड़ी चोटी का प्रयास करती हैं और सफल होती हैं। परंतु कुछ मामलों में देखा गया है कि इनकी पढ़ाई पूर्ण नहीं होती है और इनकी शादी हो जाती है। आप तुला राशि की लड़कियों को देखोगे कि इनकी शादी 20-22 साल से लेकर 25-26 साल के भीतर हो ही जाती है।
वैसे तो इस दौरान ये अपनी पढ़ाई काफ़ी कुछ पूर्ण कर लेती हैं और आगे भी इनके पढ़ने लिखने की इच्छा तो रहती है बहुत, परंतु जब इनकी शादी हो जाती है, ये अपने ससुराल में आ जाती हैं, तब इनको काम की ज़िम्मेदारी इतनी अधिक हो जाती है कि फिर ये अपनी पढ़ाई पर पूरा ध्यान नहीं दे पाती हैं। इसीलिए कहा जाता है कि शादी के पहले जितनी ये पढ़ाई कर लेती हैं, जितनी डिग्री हासिल कर लेती हैं, उसी के बलबूते पर ये अपने जीवन में आगे नौकरी, व्यवसाय आदि करती हैं। क्योंकि <clears throat> शादी के बाद इनका पढ़ने का मन तो लगता है, लेकिन आपको बताया कि इनको ज़िम्मेदारी इतनी हो जाती है कि ये समय नहीं निकाल पाती हैं। अब चूँकि तुला राशि की लड़कियाँ बड़ी भाग्यवान होती हैं, इनको इनका मनचाहा पति मिलता है, सुंदर रहता है, इनको भी प्रेम करने वाला रहता है और ये भी अपने पति को बहुत प्रेम करती हैं। इस तरह से देखा जाए तो इनके पारिवारिक जीवन यानी वैवाहिक जीवन से शुरू होने वाली इनकी ज़िंदगी एक नई प्रकार की ज़िंदगी होती है और यहाँ से इनके जीवन में अगर कहा जाए प्रतिबंध, तो इनको अपने शादी के बाद प्रतिबंध में रहना पड़ता है। इसके पहले अपने मायके में ये लड़कियाँ बहुत स्वतंत्र रहती हैं, जो भी इनको टहलना, घूमना, खाना पीना, हर तरह से इनको माता-पिता का सुख मिलता है, स्वतंत्रता मिलती है। पढ़ाई लिखाई जितना जिस विषय में करना चाहें हर तरह से सहयोग मिलता है। तो प्रतिबंध किसे कहते हैं ये इनको शादी के पहले पता भी नहीं होता है। वैसे तो ये बहुत भावुक होती हैं, अपने माता-पिता का बहुत सम्मान करती हैं और हमेशा ये वही कार्य करती हैं जिससे कि लोगों का भला हो, लोग इनकी प्रशंसा करें, लोगों की सहायता करती हैं। ये बात भी देखा गया है कि तुला राशि की लड़कियाँ कभी-कभी मन से किसी को प्रेम करती हैं, लेकिन यह बात उस व्यक्ति को कभी पता नहीं चल पाता है।
इसी प्रकार कोई लड़का भी इनको बहुत अधिक प्रेम करता है, लेकिन इनके डर की वजह से वो इनसे अपनी बात कभी कह नहीं पाता है। जबकि कभी-कभी अगर दोनों की आपस में बातचीत हो जाती है तो इनकी लव मैरिज भी होती है और वो ज़्यादातर सफल होती है। इसलिए वैसे तो ये अरेंज मैरिज करना, माता-पिता इनके जहाँ शादी करके देते हैं, ये वहाँ अपने जीवन को बहुत सुखपूर्वक व्यतीत करती हैं। अपने पति को पति परमेश्वर जैसा ही मानती हैं। अब आप देखेंगे कि तुला राशि का स्वामी शुक्र होता है, जो प्रेम को देता है, सुख को देता है, सैया सुख में भी वृद्धि करता है और हर तरह से वो सुख सुविधा शुक्र देता है। तो जिसके राशि का स्वामी ही शुक्र हो, उसे अच्छे कपड़े, अच्छे गहने, अच्छा परिवार, अच्छे संतान, अच्छा पति आदि मिलता ही है, इसमें कोई शक नहीं होती। कुटुंब, धन, वाणी, परिवार। अब आप देखेंगे कि जब तुला राशि की महिलाएँ अपने ससुराल आती हैं तो चूँकि ये सुंदर बहुत होती हैं तो इनकी सुंदरता की प्रशंसा अनायास इनके घर वाले करते ही हैं। बड़ी सुंदर बहू है, बहुत अच्छी है, ये विचारवान होती हैं और लोगों की सेवा करने में विश्वास करती हैं। इसलिए ये अपने सास ससुर, उनके परिवार के लोगों की खूब सेवा भाव करती हैं। आप देखोगे कि अगर ये किसी से नहीं भी बात करना चाहती हैं और कोई इनसे प्रेम से हंस के बात करना चाहे तो ये अपना कभी भी क्रोध अधिक समय तक रोक नहीं पाती हैं, क्योंकि ये कभी-कभी क्रोध इसलिए करती हैं कि लोग इनकी बेवजह बुराई करने लगते हैं, आपने ये काम नहीं किया, आपने वो समय से नहीं किया। तो ये हर वो काम करने का प्रयास करती हैं। कभी-कभी तो ये अपना भूख प्यास त्याग कर काम करती रहती हैं, करती रहती हैं। आप देखोगे कि तुला राशि की जो लड़की अपने ससुराल में आ गई तो ससुराल वालों को एक साथ कई चीज़ मिल गए, खाना बनाने वाली, घर, घर साफ करने वाली, पोछा करने वाली, सब अकेले ये करती है। इनको नौकर चाकर पर बिल्कुल विश्वास नहीं होता है। ये अपने घर का काम खुद करने पे विश्वास करती हैं और उसे बहुत अच्छी तरह से करती हैं।
अपने घर को बहुत अच्छी तरह सजाएंगी, साफ़ सुथरा रखेंगी, हर वो चीज़ साफ़ सुथरा रखती है, बिल्कुल नया नया इनके फ़ोटो आदि इस तरह ये घर को सजाएंगी कि देखने वाला मंत्रमुग्ध हो जाता है। वो समझ जाता है कि हाँ, इस घर में कोई कलाकार आई है जो अपनी कला बिखेर रही है। तो इस तरह से अब आप धन के बारे में देखेंगे तो वैसे तो तुला राशि की महिलाएं लालची बिल्कुल नहीं होती हैं। आप इनको जो काम प्रेम से बोलकर इनको करवा सकते हैं, वह काम आप इनको धन लालच देकर नहीं करा सकते हैं, क्योंकि ये प्रेम की भूखी होती है, ना कि धन की। इसलिए इनके परिवार वाले जब इनके विषय में समझ जाते हैं, इनकी खूब भूरी भूरी प्रशंसा करते हैं, अपना खूब काम भी करवाते हैं और ये उन लोगों की सेवा करके बहुत प्रसन्न भी रहती हैं। भाई स्थान, पराक्रम स्थान, खोज। अब तुला राशि की जो महिलाएं हैं, यह अपने शादी के बाद भी अपने भाई बहनों का तो ध्यान रखती ही हैं, कुछ नया करने की हमेशा प्रयास करती है। नया सोचेंगी, कुछ नया होना चाहिए। पढ़ाई लिखाई में भी अपने ज्ञान का उपयोग अपने बच्चों को, पड़ोस के बच्चों को, सबको देंगी, अच्छी बातें सिखाएंगी, अच्छे अच्छे उनको ज्ञान की बातें बोलेंगी। अपने भाइयों से अब आप तुला राशि की लड़कियों को देखोगे कि शादी होने के बाद भी भाई बहन आपस में झगड़ते रहेंगे। इनके अंदर प्रेम भी बहुत है, एक दूसरे का हालचाल लेना, एक दूसरे से बात करना, बात करते करते किसी न किसी बात पे झगड़ना, फिर साथ में रहना प्रेम से। तो ये इनका जो भाई बहन का अनोखा प्रेम है, यह जीवन भर चलता रहता है। कभी कभी भाई इनको चिढ़ाएगा तो कभी भाई को ये, इस तरह से ये अपने परिवार में बहुत खुशीनुमा माहौल रखती हैं। हाँ, ये है कि ये अपने भाई के प्रति हमेशा अच्छी भाषा का प्रयोग करती है। इसी कारण अब आप इनके पराक्रम के विषय में देखेंगे, ये बहुत मेहनती होती हैं। अगर ये नौकरी करती हैं तो घर का पूरा कार्य अकेले करेंगी, फिर नौकर ड्यूटी पे जाएंगी, ड्यूटी से आते ही फिर अपने काम में लग जाएंगी। यानी कि आप तुला राशि की लड़की को देखोगे तो वो एक प्रकार की मशीन बन जाती है शादी के बाद। घर का पूरा काम करना, सबका पूरा ध्यान रखना और ऑफिस का भी काम बहुत अच्छी तरह से करती हैं। इसमें इन ये बिल्कुल लापरवाही नहीं करती हैं।
माता मित्र मकान सुख भाव। अब आप देखेंगे कि तुला राशि की जो महिलाएँ हैं, ये विश्वास लोगों पे बड़ी जल्दी कर लेती हैं, क्योंकि ये बिल्कुल तुला माने तराजू। ये हमेशा सोचती हैं कि अगर मैं सही हूँ तो सामने वाला भी सही है। इस क्षेत्र में अक्सर करके ये धोखा खाती हैं, क्योंकि ये बहुत जल्दी बहुत अधिक विश्वास कर लेती हैं और जैसे विश्वास किए अपनी सब बातें जो भी इनके पेट में है, घर का, मायके का, सब सब बताती रहती हैं। ना कि ये कोई शिकायत करेंगी। इनकी बात करने की वाचाल शक्ति इतनी ज़्यादा होती कि ये जब बोलना चालू करेंगी कोई बात तो सामने वाले पर इतना विश्वास करेंगी कि कुछ भी बता देती हैं। बाद में क्या होता है, इनकी सहेलियाँ इनकी चुपड़ी चुपड़ी बातें करके इनसे लाभ भी उठाती हैं, इनसे धन खर्च भी करवाती हैं और समय आने पर इनका वो साथ नहीं देती हैं। विशेषकर धन से संबंधित, वैसे तो तुला राशि की महिलाएँ कभी किसी से धन लेने का कभी प्रयास नहीं करती हैं, ये हमेशा ईमानदारी का धन प्राप्त करती हैं और लेकिन ये चापलूसी के जाल में फंस जाती हैं। इनकी सहेलियाँ इनको झूठी झूठी चापलूसी करके इनसे धन खर्च कराएंगी, इन्हीं से हाल चाल पूछेंगी, इन्हीं से करेंगे, इन्हीं से धन। और लेकिन यह है कि ये दूसरे का खाना कदापि पसंद नहीं करती हैं। अब जहाँ तक वाहन का देखा जाए तो भगवान की दया से इनको वाहन का सुख जीवन में ज़रूर प्राप्त होता है और ये वाहन की शौकीन भी होती हैं। यह है कि अगर बचपन में इनको वाहन सुख नहीं मिला तो युवावस्था में इनको अपने ससुराल में वाहन सुख अवश्य प्राप्त होता है। अब जहाँ तक इनकी माता का देखा जाए तो ये जिस प्रकार अपनी माँ से प्रेम करती हैं, उससे ज़्यादा अपनी सासू का भी ये सम्मान करती हैं। बल्कि ये कहा जाए कि ये सासू से डरती भी हैं। सासू कहीं नाराज़ ना हो जाए, किसी बात पे गुस्सा ना कर ले, तो उसकी हर सेवा करना, उनकी हर आदत आज्ञा का पालन करना, यह अपना फ़र्ज भी समझती हैं और वो काम बहुत फटाफट करेंगी। कभी-कभी तो इनकी सास इनको कुछ खरी खोटी भी सुना देती है, लेकिन यह अपनी बात को कभी दिल पे नहीं लेती हैं। अपनी गलती ये तुरंत स्वीकार भी कर लेती हैं। यही कारण है कि इनके घर में इनकी सास, ननद, देवर आदि भी इनको बड़ा सम्मान करते हैं और इनकी कार्य को देखकर खुश रहते हैं।
विद्या भाव, संतान भाव। अब मैंने आपको पहले ही बताया कि जब तुला राशि की महिलाएँ शादी कर लेती हैं, अपने ससुराल आ जाती हैं, तो पढ़ने के लिए तो ये बहुत बड़ा बड़ा प्रोग्राम बना के आएंगे, पीएचडी करेंगे, ये करेंगे, वो एग्ज़ाम में बैठेंगे, लेकिन यहाँ पर ये इतना ज़्यादा लोगों के बीच में व्यवहारिक बढ़ जाती हैं कि घर के हर सदस्य का ये सेवा करना पसंद करती हैं। इस कारण से इनका जो पढ़ने का, तैयारी करने का जो समय होता है वह बिल्कुल समाप्त हो जाता है। फिर ये इतनी शारीरिक थक भी जाती हैं, क्योंकि तुला राशि की जो महिलाएं होती हैं वो बहुत सिंगल बॉडी की होती हैं और इनका मानसिक ज्ञान बहुत तेज होता है। यह कोई भी मानसिक कार्य होगा तुरंत फटाफट करके कंप्लीट करेंगी। कंप्यूटर हुआ, इंजीनियरिंग हुआ, कोई भी क्षेत्र में अगर ये हैं तो बड़ी जल्दी काम करती हैं। लेकिन शारीरिक परिश्रम, चूँकि ये बचपन से सुख जी, सुखी जीवन व्यतीत करती हैं, तो इनको उतना कठोर परिश्रम करने का आदत नहीं होता है। और ये जब ससुराल में आती हैं तो बिना आदत के ये अधिक कार्य करती हैं, जिसके कारण ये थक जाती हैं और इस तरह से ये पढ़ाई में उतना ध्यान नहीं दे पाती हैं। परंतु जो पहले पढ़ाई की तैयारी आदि करके रखती हैं, ये उसके बलबूते पर कोई अगर एग्ज़ाम में बैठती हैं तो निश्चित सफलता प्राप्त करती हैं और एक अच्छी नौकरी प्राप्त करती हैं। अब संतान के विषय में देखा जाए तो तुला राशि वाली भाग्यवान होती हैं। इनको शादी के दो तीन वर्ष के अंदर ही संतान सुख प्राप्त हो जाता है। फिर कुछ ही दिनों बाद, कुछ समय बाद इनको दूसरी संतान भी होती है। इनको लड़का लड़की दोनों होते हैं और दोनों बच्चे इनको भी बहुत प्रेम करते हैं और ये भी अपने बच्चों का पूरा ध्यान रखती हैं। रोग स्थान, शत्रु स्थान, कर्ज स्थान। आप देखेंगे कि तुला राशि की जो महिलाएं हैं इनको अनपढ़ गंवार व्यक्तियों से बिल्कुल झगड़ा नहीं होगा, लेकिन जो बहुत पढ़े लिखे हैं, जो सिर्फ उपदेश ही फेंकना जानते हैं, ये ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, ऐसा, इनकी ये बात का बहुत बुरा मानती हैं। जो सिर्फ खाली उपदेश ही देता है, कार्य नहीं करता है, तुमको ये करो उनको वो करो, तो ऐसे लोगों का ये विरोध तुरंत करती हैं और मुंह पे करती हैं। इस कारण से इनका जो शत्रु होता है, पढ़ा लिखा होता है, उसको ये झूठी प्रशंसा करती नहीं है, इसीलिए वो इनका विरोधी हो जाता है।
साथ ही साथ इनके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो वैसे तो इनके स्वास्थ्य अच्छे रहते हैं। कभी कभार इनको पेट से संबंधित कुछ समस्या आती है, बाकी इनको रोग आदि होने का योग नहीं बनता है। पति स्थान, वैवाहिक सुख, व्यापार। अब मैंने आपको जो बताया कि तुला राशि की महिलाओं का जो वैवाहिक सुख होता है वो होता बहुत अच्छा है। पति से सुबह नहीं तो शाम जरूर किटकिट हो ही जाती है जब इनके एक दो बच्चे हो जाते हैं, परंतु यह है कि इनका पति भी इनको किसी न किसी बात पे चिढ़ाने से पीछे नहीं रहता है और जब तक ये कुछ चिल्लाएंगी नहीं, कुछ बोल नहीं देंगी, तब तक वो कुछ ना कुछ इधर की बातें उधर परेशान। यह एक मस्खरी हंसी मजाक भी हम बोल सकते हैं कि इनका पति इनको प्रेम भी खूब करता है, परेशान भी खूब करता है और ये अपने पति को कभी-कभी तो गुस्से में जवाब भी दे देती हैं, लेकिन ये ज़्यादातर जब इनका झगड़ने का मूड नहीं होगा तो नहीं होगा। इनका पति कितना भी इनको उकसावे, कितना भी कुछ बोले, लेकिन नहीं तो नहीं, ये कुछ बोलेंगी ही नहीं, हंस के बात टाल देंगी। यही इनके अंदर एक विशेषता है कि ये पुरानी बातों को कभी ज़्यादा दिला दिल में रखती नहीं है। रात गई बात गई, बातें निकल गई, फिर ये अगले दिन आने वाले अगले दिन का कार्य करती हैं, उसके विषय में सोचती हैं। बीते हुए कल के चक्कर में ये पड़ती नहीं है। जबकि इनका पति ठीक इसके विपरीत ज़्यादातर इनकी पुरानी गलतियों को दोहराएगा, तुमने ये किया, तुमने वो किया। तो वैसे तो ये अपनी गलतियों को सुधारती हैं, लेकिन कभी-कभी पति से अगर ये किसी से कुछ बात बतंगड़ करती हैं तो सिर्फ पति से, बाकी ये और किसी से नहीं बोलेंगी। कभी-कभी तो इतना आप देखोगे कि सासू वासू इनको कहीं ज़्यादा डांट दे तो ये अकेले जाके रोने वोने का मतलब इतनी भावुक होती हैं कि ये अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं। तो एकांत में ये जब तक अपना दुख दर्द रो के नहीं निकाल लेती तब तक चैन नहीं है। लेकिन यह है कि एक बार इनका मन हल्का हो गया, फिर ये अपने काम में लग जाती हैं, पुरानी बातें भूल जाती हैं। रो अब एक्सीडेंट, दुर्घटना, मृत्यु स्थान। अब आप देखेंगे कि तुला राशि की जो महिलाएं हैं ये वाहन आदि की शौकीन होती हैं, चलाती भी हैं, कभी-कभी तो ये तेज़ गति से भी चलाती हैं, लेकिन यह है कि होशियार बहुत होती हैं। ज़्यादातर ये अपने गाड़ी घोड़ा आदि को नियंत्रण में रखती हैं, शौकीन भी होती हैं, ऊंचे पहाड़ों पे चढ़ना, साहसिक कार्य करना, ये सब इनके अंदर आदत होती है। लेकिन यह है कि सावधानी इनके अंदर बाकायदा रहती है, इसलिए इनको चोट चपेट लगने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर होती है।
धर्म स्थान, भाग्य स्थान। अब आप देखोगे कि तुला राशि की जो लड़कियाँ होती हैं बचपन से धार्मिक होती हैं। शादी के बाद जब ये अपने ससुराल आती हैं तब तो ये विशेष धार्मिक हो जाती हैं और भगवान का व्रत वगैरह भी ये करती हैं और कठोर कठोर व्रत पकड़ती हैं, निराजल या इस तरह का। तो ये जो व्रत पूजा पाठ पकड़ती हैं उसको बिल्कुल पूरा करके ही ये रुकती हैं। बीच में इनकी तबीयत खराब हो जाए, स्वास्थ्य खराब हो, ये उसकी परवाह नहीं करेंगी, लेकिन अपना व्रत नहीं तोड़ेंगी। तो जो भगवान के प्रति इनका लगाव होता है तो भगवान की भी इनके ऊपर पूरी तरह की कृपा होती है। भगवान भी इनको समय से संतान, समय से शादी, समय से बच्चों की भी उन्नति, बच्चों की अच्छी शिक्षा, ये इनको संघर्ष करती भी रहेंगी, लेकिन भगवान इनको समय समय पर सहायता करते रहते हैं। और एक प्रकार से कहा जाए तो ये भगवान के द्वारा दी गई सभी वस्तुओं से संतुष्ट रहती हैं। मैंने आपको बताया कि ये स्वार्थी नहीं होती हैं, लालची नहीं होती हैं, इसलिए भगवान से ये अपने परिवार, बच्चे आदि के लिए ही कुछ ना कुछ मांगेंगी, लेकिन उसके बदले भगवान की पूजा पाठ भी खूब करती हैं। पिता स्थान, कर्म स्थान, मान सम्मान, प्रसिद्धि। अब आप देखेंगे कि तुला राशि की महिलाओं को घर से बाहर खूब मान सम्मान मिलता है। घर के बाहर के लोग इनकी सलाह को बहुत अच्छे ध्यान से सुनते हैं, उस पर अमल भी करते हैं। ये नौकरी आदि करती हैं तो अपने अधिकारियों, कर्मचारियों सबका ध्यान रखेंगे। ऐसा नहीं कि अधिकारियों से पूछ लिया सर कैसे हैं और उनके अंडर काम करने वाला कर्मचारी उससे नहीं बात किया, बल्कि कर्मचारी से ज़्यादा प्यार से, प्रेम से बात करेंगी, उससे हाल चाल पूछेंगी, जो भी उसका दुख दर्द है बहुत ध्यान से सुनेंगी, सहायता करने लायक है तो ये सहायता भी करती हैं। इस प्रकार आप देखोगे तो घर के बाहर नौकरी करते हैं तो ऑफिस आदि में इनको बहुत अच्छा मान सम्मान मिलता है। ये जहाँ भी रहती हैं एक प्रकार का खुशनुमा माहौल रहता है, क्योंकि गम को ये अपने करीब आने नहीं देती और हंसी खुशी बांटने में किसी से पीछे नहीं रहती हैं। इसलिए ये जहाँ रहती हैं वहाँ हर्षोल्लास का माहौल रहता है और लोग अति प्रसन्न रहते हैं। इस तरह इनके मान सम्मान में अगर ये अपने घर की छोटी-छोटी बातों पर न ध्यान दें, क्योंकि घर के अंदर आप जानते हैं दीपक तले अंधेरा, तो घर के लोग ना इनकी भावनाओं को समझ पाते हैं, ना इनकी कार्यकुशलता को समझ पाते हैं, तो कभी-कभी वो इनके अंदर भी अवगुण निकाल ही देते हैं। इसलिए इनको घर के मामले में संघर्ष करना पड़ता है, घर के बाहर के मामले में मान सम्मान प्रसिद्धि इनको खूब मिलती है। ये नौकरी भी करेंगी तो इनका समय समय पे प्रमोशन भी होता रहता है।
लाभ भाव बड़ा भाई। आप देखेंगे कि तुला राशि की महिलाएँ अगर कोई व्यापार बिजनेस करती हैं तो ये व्यापार बिजनेस भी बहुत ईमानदारी से करना पसंद करती हैं। ये अधिक लूट फाट के चक्कर में नहीं पड़ती हैं। जो भी ईमानदारी से अच्छे तरीके से धन प्राप्त हो जाए, ये हमेशा ईमानदारी से और सही रास्ते पर चलने में विश्वास करती हैं। इसी कारण ये व्यापार व्यवसाय अगर करती हैं तो इनको कुछ ना कुछ धन लाभ हमेशा होता रहता है। सिर्फ अगर इनको धन की हानि होती है तो ये किसी पर अधिक विश्वास करके उसे धन अधिक दे देती हैं, चाहे उसको कर्जा के रूप में दे दें, चाहे कैसी भी सहायता कर दें, यहाँ ये अक्सर धोखा खाती हैं। परंतु व्यापार आदि के क्षेत्र में इनको अच्छी तरह से धन प्राप्त होती रहती है। व्यय भाव, यात्रा भाव, विदेश खर्च स्थान। अब आप देखेंगे कि तुला राशि की जो महिलाएँ हैं, ये धीरे धीरे जब इनके बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं, पढ़ लिख लेते हैं, तब ये अपने घर में वाहन आदि रहता है। अपने वाहन से बच्चों को स्कूल छोड़ना या फिर बच्चों के साथ घूमने जाना, टहलने जाना, तो इनका पति टहलने घूमने का उतना शौकीन नहीं होता है, लेकिन ये इतना दबाव बना लेती हैं कि इनका पति आदि इनके साथ यात्रा करने ज़रूर जाते हैं। वैसे तो इनके ससुर सास इनके साथ टहलने घूमना खूब पसंद करते हैं, लेकिन साथ साथ ये अपने बच्चे, पति आदि सबको लेकर घुमाने की इनकी एक जो आंतरिक इच्छा रहती है वो पूरी भी होती है। ये धार्मिक यात्रा करती हैं और विशेषकर जहाँ हरियाली, नदी, पहाड़, समुद्र है, इन सब स्थानों पर इनको जाना बहुत प्रिय लगता है। तो ये देखा जाए तो तुला राशि की जो महिलाएँ हैं, ये घूमने से ज़्यादा अपने बच्चों को, पति को घुमाने में इनको बड़ी प्रसन्नता प्राप्त होती है और तीर्थ यात्रा करने में इनको बड़ा आनंद आता है। इसलिए अपने साथ साथ अपने सास ससुर की को भी ये सब तीर्थ यात्रा आदि करवाती हैं। आवश्यकता पड़ने पर ये उनके साथ भी जाती हैं, उनकी सेवा भी करती हैं। और धन के मामले में ये देखा जाए कि इनके हाथ से धन अधिक खर्च होता है, ये कभी कंजूसी नहीं कर पाती हैं, लेकिन भगवान इनको कहीं ना कहीं से धन देते रहते हैं, जिससे कि इनका खर्च भी चलता रहता है, परिवार के लोगों के साथ इनके संबंध भी मधुर रहते हैं। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि तुला राशि की महिलाओं का जो वैवाहिक जीवन होता है वह संघर्षपूर्ण तो होता है, कठिनाइयों से भरा हुआ होता है, लेकिन चूंकि ये भगवान के प्रति बहुत आस्थावान होती हैं, अपने पति पर इनको अटूट विश्वास होता है, इस तरह से इनका पारिवारिक जीवन बहुत सुखपूर्वक आनंदपूर्वक व्यतीत होता है। तो मित्रों, मैंने आज आप लोगों को तुला राशि की महिलाओं के वैवाहिक जीवन के विषय में जो बताया है, मुझे आशा है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नमस्कार।